नमस्कार सभी को, मैं राकेश नागर एक बार फिर से सभी का welcome करता हूं, है ना। आज हम लोग बात करने वाले हैं PAT AG one two three group के बारे में, जो हम लोग पीवाईक्यू के बारे में बात कर रहे थे, है ना, जिसमें हम लोग आज पेपर देखने वाले हैं पंद्रह दस दो हज़ार बाईस वाला, जिसमें सेकंड शिफ्ट में जो CHEMISTRY पूछी गई थी उसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले जो है हम लोग बात करते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन अपने पास आता है एक सौ पाँच पे अपना क्वेश्चन आया था CHEMISTRY का वन जीरो फाइव पर, फर्टिलाइजर बर्न रेफर्स टू, है ना, इसका क्या मतलब होने वाला है देखेंगे ध्यान से ना। अपने को कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं, है ना, यहाँ पे ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है, है ना, और फिर अपने को इसमें बताना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। ठीक है, तो फर्टिलाइजर बर्न का मतलब ये होता है कि कभी-कभी प्लांट में क्या होता है, ज़्यादा फर्टिलाइजर डाल दिया जाता है ना, तो जिससे प्लांट क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है, है ना। तो ये दोनों ही पॉइंट जो है बिल्कुल फर्टिलाइजर बर्न को समझाते हैं, एक्सेस यूज ऑफ फर्टिलाइजर और डैमेज ऑफ प्लांट, है ना, दोनों ही इसके लिए क्या होने वाले हैं, करेक्ट, मतलब बोथ ए एंड बी दोनों क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। ठीक है, चलिए फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखो, what is the N factor, है ना, एंड ग्राम इक्विवेलेंट वेट। देखो what is the N factor and gram equivalent weight of K two S O four. सबसे पहले के टू एस ओ फोर दिया गया है, के टू एस ओ फोर जब ब्रेक होगा तो टू के प्लस बनेगा और बोलो S O four two minus बनेगा, है ना। ये क्या होने वाला है, एक सॉल्ट मतलब लवण होगा, सॉल्ट मतलब क्या होगा बोलो, लवण होने वाला है। और लवण मतलब सॉल्ट एक केस में क्या होता है, टोटल केटाइन चार्ज देख लो या फिर टोटल एनाइन चार्ज देख लो। तो बोलो टोटल केटाइन चार्ज कितना हो रहा है टू, या टोटल एनाइन चार्ज कितना हो रहा है टू, मतलब वैलेंसी फैक्टर जो है या एन फैक्टर जो है वो इसका कितना होने वाला है टू, है ना। फिर बोलो equivalent mass is equal to क्या होता है, मॉलिक्यूलर मास अपॉन में बोलो वैलेंसी फैक्टर। मॉलिक्यूलर मास क्या होने वाला है, तो सारे एटम के मास दिए गए हैं, जब सोल्व करेंगे है ना, तो कैसे अपन ने मॉलिक्यूलर मास निकाला था बताओ, देखिए एक बार बता देता हूँ, है ना, टू के है ना, तो टू इंटू के प्लस बोलो सल्फर प्लस बोलो फोर इंटू बोलो ऑक्सीजन, है ना, तो टू इंटू बोलो थर्टी नाइन हो जाएगा पोटेशियम का मास, फिर बोलो थर्टी टू हो जाएगा, फिर बोलो फोर इंटू बोलो सिक्सटीन हो जाएगा। जब इसको सोल्व करेंगे तो कितना आने वाला है बोलो, कितना आने वाला है वन सेवेंटी फोर, है ना। तो बोलो मॉलिक्यूलर मास कितना है वन सेवेंटी फोर डिवाइड में बोलो टू, तो कितना आएगा बोलो एटी सेवन। बोलो आंसर क्या आ जाएगा, बोलो ये टू है ना, ये टू है यहाँ पे और टू यहाँ पे भी था, दोनों में से कोई एक होना था, ये तो खत्म ही हो गए थे। बोलो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। बहुत सिंपल है। चलो अगले क्वेश्चन की बात करें, अगले क्वेश्चन की बात करें तो देखो x ray beam can be deflected, है ना, x ray beam can be deflected, देखो neither by an electric field nor by magnetic field. देखो दोनों जो है ये दोनों के अंदर जो है डिफ्लेक्ट नहीं होती, पहली बात तो है ना, दोनों के अंदर डिफ्लेक्ट नहीं होती है। एक्सरे जो है बिल्कुल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है और बिल्कुल ये क्या होने वाली है, न्यूट्रल होने वाली है, तो ये दोनों के अंदर जो है बिल्कुल डिफ्लेक्ट नहीं होती, ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड में होगी ना ही मैग्नेटिक फील्ड में होगी, ठीक है। मतलब आंसर क्या आने वाला है, ए आने वाला है। आंसर क्या आ जाएगा बोलो, ए, है ना, बोलो आंसर क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक सॉल्ट एक्स, है ना, सॉल्ट एक्स दिया है, है ना, सॉल्ट एक्स दिया है, देखो जिसको वाटर में डिसोल्व किया गया है ना, जिसका पीएच अपने को दिया है, बोलो वाटर का पीएच कितना होता है, सेवन, है ना। फिर देखो when the salt gets dissociated the solution becomes alkaline, है ना। बोलो यहाँ सॉल्ट सॉल्यूशन बना, यहाँ क्या बना, सॉल्ट सॉल्यूशन, जो कैसा हो गया, अल्कलाइन। अल्कलाइन का मतलब क्या होता है बोलो, बेसिक, और बेसिक मतलब पीएच क्या हो जाएगा बोलो, मोर देन सेवन, सात से ज्यादा आएगा, है ना, सात से ज्यादा आएगा। इसका मतलब क्या है, पीएच मतलब पीएच सात से ज्यादा आ रहा है, और बेसिक नेचर का मतलब क्या होने वाला है बोलो, स्ट्रॉन्ग बेस होगा इसके अंदर, सॉल्ट के अंदर बोलो स्ट्रॉन्ग बेस होगा और वीक एसिड होगा। आंसर क्या हो जाएगा, सी, है ना, क्योंकि हमको पता है कि जो ज्यादा जो, अ, स्ट्रॉन्ग होता है उसी का नेचर आने वाला है, तो स्ट्रॉन्ग बेस है और वीक एसिड है, तभी उस सॉल्ट का नेचर कैसा आएगा, बेसिक नेचर आएगा, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, अगले की बात करते हैं। देखो तीन सौ M L of zero point three M solution दिया है ना, इस diluted adding 300 ml of water in it, what will be the molarity of the diluted solution. अब ध्यान से देखो डाइल्यूशन वाला केस, डाइल्यूशन के कुछ फॉर्मूले लिखाए थे मैंने, देखो M one V one is equal to बोलो एम टू we to लिखा था, है ना। फिर उसके बाद बोलो X one V one is equal to बोलो X two V two, percentage वाला केस था। फिर एन वन we one बराबर बोलो N two V two, normality वाला केस था, ठीक है। अभी मोलारिटी वाला केस है, तो देखो ध्यान से, सबसे पहले स्टार्टिंग वाला वॉल्यूम कितना दिया है बोलो थ्री हंड्रेड, फिर बोलो, फिर बोलो यहाँ पे जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा बोलो थ्री हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बोलो एम टू, देखो एम टू, अब एम टू तो पूछा है, देखो एम टू पूछा है। उसके बाद बोलो क्या बोल रहा है, तीन सौ एम एल तक अपन ने क्या किया, जल को ऐड किया, तो टोटल वॉल्यूम फाइनल वॉल्यूम कितना हो जाएगा बोलो छह सौ, फाइनल वॉल्यूम कितना हो जाएगा बोलो छह सौ, है ना। चलो अब सोल्व कर लो, एम टू निकाल लो यार, है ना। एम टू निकालेंगे तो बोलो कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री इंटू बोलो थ्री हंड्रेड डिवाइड बोलो छह सौ। चलो कैंसिल आउट करो फटाफट से, कैंसिल आउट करो, ये खत्म हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा बोलो, और ये कितना हो जाएगा टू, बोलो कितना आने वाला है जीरो पॉइंट वन फाइव, आंसर कितना आ जाएगा बोलो जीरो पॉइंट वन फाइव, आंसर क्या हो गया जीरो पॉइंट वन फाइव, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट वन फाइव हो जाएगा, ठीक। चलिए फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें, देखें ध्यान से, है ना। Calculate the normality of orthophosphoric acid having purity of 80% by weight, है ना। अब देखो स्पेसिफिक ग्रेविटी मतलब क्या है, वही डेंसिटी है ना, वही क्या होने वाली है, डेंसिटी होने वाली है। देखो ध्यान से, सबसे पहले कैलकुलेट नॉर्मेलिटी बोला है ना, तो नॉर्मेलिटी का जो फॉर्मूला होने वाला है वो जब अपने को मास परसेंटेज दिया जाए और डेंसिटी दी जाए तो अपन ने एक फॉर्मूला लिखा था बोलो शॉर्टकट टेन इंटू बोलो परसेंटेज वैल्यू इंटू बोलो डेंसिटी लिखा था और डिवाइड में बोलो क्या लिखा था, इक्विवेलेंट मास, डिवाइड में क्या लिखा था बोलो, इक्विवेलेंट मास लिखा था, ठीक है। तो बोलो नॉर्मलिटी, नॉर्मलता बोलो दस, बोलो दस कितना होने वाला है, दस तो अपने पास फॉर्मूले में दिया है, परसेंटेज वैल्यू बोलो कितना है अस्सी परसेंट, डेंसिटी बोलो वन पॉइंट फाइव सिक्स, ये सीधा शॉर्टकट फॉर्मूला है, ठीक है। और फिर बोलो H three P O four orthophosphoric acid क्या होता है बोलो H three P O four हो जाएगा, इसका मोलिकुलर मास कितना होता है बोलो, यदि इक्विवेलेंट मास निकालेंगे तो मोलिकुलर मास कितना होगा नाइनटी एट, और बोलो वैलेंसी फैक्टर कितना हो जाएगा थ्री, तो कितना हो जाएगा थर्टी टू पॉइंट सिक्स, है ना। बोलो ये हो गया थर्टी टू पॉइंट बोलो कितना हो जाएगा सिक्स। जब इसको सोल्व करेंगे तो नॉर्मेलिटी जो अपने पास आने वाली है वो कितनी आएगी बोलो सी, आंसर क्या आ जाएगा सी आ जाएगा। बिल्कुल कैलकुलेशन अपने को करना है और बिल्कुल आंसर कितना आने वाला है सी, थर्टी एट पॉइंट टू अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है, थर्टी एट पॉइंट टू अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, which of the following is a straight fertilizer. Straight fertilizer का मतलब क्या होता है, जिसमें केवल एनपीके में से केवल एक ही कंपोनेंट हो, है ना, जिसमें केवल एक ही कंपोनेंट होगा, जिसमें केवल एक ही अवयव होगा, एक ही घटक होगा, उसी को हम क्या बोलते हैं स्ट्रेट फर्टिलाइजर। अमोनिया में बिल्कुल नाइट्रोजन होने वाला है, यूरिया में नाइट्रोजन, अमोनिया में नाइट्रोजन, अमोनियम नाइट्रेट में नाइट्रोजन, और फिर बोलो नाइट्रोजन। ज्यादा नाइट्रोजन किसमें आ रहा है बोलो, इसमें आ रहा है तो ज्यादा प्रायोरिटी अपन किसको दे देंगे, बी को दे देंगे, है ना। बिल्कुल ये ज्यादा सही वाला क्वेश्चन, वैसे क्वेश्चन सभी सभी में आंसर नाइट्रोजन है, लेकिन ज्यादा सही किसको माना जाएगा फिर बी को माना जाएगा, है ना। ज्यादा सही किसको मानेंगे, बी को, जिसमें ज्यादा ऑप्शन आ रहे हैं, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं, फिर बात करते हैं बोलो अगला क्वेश्चन देखो, lock and key model of enzyme interaction was proposed by. बहुत सिंपल टाइप का क्वेश्चन था, साइंटिस्ट का नाम पूछा है, एमिल फिशर के द्वारा जो है इसकी डिस्कवरी की गई है, है ना, बिल्कुल इसको प्रपोज किया गया है लॉक एंड की जो मॉडल है एंजाइम का, ठीक है। बिल्कुल याद करने वाला क्वेश्चन है, इसमें कोई कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो एच थ्री पी ओ फोर में टू एम विलियन का मानक विचलन क्या होगा, है ना, स्टैंडर्ड डेविएशन, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन का मतलब होता है नॉर्मेलिटी, है ना, ये याद रखना है। नॉर्मेलिटी बोलो मोलारिटी इंटू क्या होता है बोलो वैलेंसी फैक्टर। मोलारिटी कितनी दी है टू एम, और वैलेंसी फैक्टर देखो H three P O four का जितने ऑक्सीजन होते हैं उससे एक कम वैलेंसी फैक्टर होता है, तो बोलो कितना होने वाला है थ्री, तो बोलो आंसर क्या हो जाएगा सिक्स, बोलो आंसर क्या हो जाएगा सिक्स। बहुत सिंपल टाइप का क्वेश्चन था, है ना, क्या हो जाएगा आंसर सिक्स हो जाएगा, ठीक। चलिए फिर बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो stability product for three types of salt, है ना। देखो ए एक्स दिया है, ए एक्स टू दिया है और ए एक्स थ्री दिया गया है। सबसे पहले तो इनकी सोल्यूबिलिटी का ऑर्डर अपन देख लेते हैं, है ना, सोल्यूबिलिटी निकाल लेंगे। देखो सोल्यूबिलिटी का ऑर्डर पूछा गया है, सबसे पहला सॉल्ट देखो ध्यान से ना, सबसे पहला सॉल्ट दिया है ए एक्स, है ना, ए एक्स दिया है, तो बोलो इसमें अपने को पता है शॉर्टकट वन रेशियो वन है केटाइन एनायन का रेशियो, है ना, केटाइन एनायन का रेशियो क्या है वन रेशियो वन, तो बताओ K S P is equal to क्या आने वाला है, K S P is equal to बोलो वन की पावर में वन और फिर वन की पावर में वन इंटू बोलो एस की पावर में वन प्लस वन मतलब क्या हो जाएगा टू, मतलब ये K S P is equal to मेरे पास क्या आने वाला है, देखो क्या आने वाला है एस स्क्वायर, क्या आने वाला है, एस स्क्वायर आने वाला है, ठीक है। फिर देखो second number A X two के बारे में बात करेंगे तो बोलो वन रेशियो क्या आएगा टू, तो बोलो K S P is equal to क्या आने वाला है, सीधा शॉर्ट में लिख रहा हूँ, बोलो फोर एस, है ना, क्या आएगा बोलो फोर एस क्यूब आने वाला है। और यदि मैं बात करूं ए एक्स थ्री का, है ना, तो बोलो क्या आने वाला है, वन रेशियो क्या है बोलो थ्री, तो बोलो वन की पावर वन और थ्री की पावर थ्री मतलब क्या हो जाएगा, K S P is equal to, K S P is equal to क्या हो जाएगा बोलो ट्वेंटी सेवन और एस की पावर में क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, है ना। अब हर एक केस में मुझे क्या निकालना है, एस निकालना है, जिसका एस ज्यादा होगा वो अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब ध्यान से देखो, यदि मैं सबसे पहला वाला केस लिखता हूँ, ठीक है, तो मैंने यदि यहाँ एस निकाला तो एस कैसे निकाला जाएगा, के एस पी की पावर में क्या हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। फिर देखो दूसरा वाला केस देखो, है ना, फिर देखो दूसरा वाला केस के एस पी और डिवाइड में बोलो क्या आएगा फोर और फिर पावर में क्या आएगा वन बाई थ्री, है ना। फिर देखो एस, फिर के एस पी, फिर डिवाइड में बोलो कितना आएगा ट्वेंटी सेवन और फिर बोलो वन बाई फोर, ठीक है। अब देखो जब वैल्यू पुट करेंगे तो बताओ देखें के एस पी की वैल्यू बताओ सबसे पहले, के एस पी की वैल्यू क्या आने वाली है, तो बोलो के एस पी कितना दिया है फोर इंटू टेन की पावर बोलो माइनस फाइव की पावर में क्या आएगा बोलो वन बाई टू। फिर यहाँ बताओ चलो के एस पी कितना दिया है, सेकंड नंबर पे के एस पी कितना दिया है, है ना, सेकंड नंबर पे के एस पी बताओ देखें कितना दिया है three point two, three point two into बोलो टेन की पावर बोलो माइनस फोर्टीन की पावर में, अच्छा डिवाइड में कितना है फोर, पावर में बोलो कितना आएगा वन बाई थ्री। फिर यहाँ बताओ देखें ये बताओ कितना आने वाला है two point seven, two point seven into बोलो टेन की पावर, टेन की पावर कितना आएगा बोलो माइनस फिफ्टीन, डिवाइड में बोलो क्या लिखेंगे ट्वेंटी सेवन, है ना, और पावर में बताओ, पावर में कितना आएगा बताओ देखें वन बाई फोर। अब अपने को केवल पूरे कैलकुलेट नहीं करना है, पूरा सोल्व नहीं करना है, अपने को छोटी वैल्यू बड़ी वैल्यू पहचानना है, ठीक है। अपने को पता है कि छोटी वैल्यू बड़ी वैल्यू किस तरीके से पहचान जाएगी, है ना, तो सोल्युबिलिटी अपने को निकालना है। तो बोलो सबसे पहले जो है ये जो पावर में one by two, one by three, one by four, इसको सोल्व करने का तरीका ऐसा देख लेते हैं कि इस पावर से ऐसी वैल्यू का मल्टीप्लाई करना है जो सबसे कट जाए, है ना, जो सबसे क्या हो जाए कट जाए। तो ऐसी कोई वैल्यू, तो ऐसी वैल्यू देखो क्या होने वाली है ट्वेल्व, मैं ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करता हूँ, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करता हूँ, बोलो ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो बताओ देखें यहाँ पहले वाले केस में कितना आने वाला है फोर इंटू बोलो टेन की पावर कितना आएगा माइनस फाइव और पावर में कितना हो जाएगा बोलो सिक्स। दूसरे वाले केस में बताओ देखें, दूसरे वाले केस में बताओ, है ना, दूसरे वाले केस में देखो थ्री पॉइंट टू इंटू बोलो, है ना, थ्री पॉइंट टू इंटू बोलो, अच्छा इसको मैं यहीं पे कैंसिल आउट कर रहा हूँ, देखो देखिए ध्यान से, है ना, थोड़ा सा मैं इसको यहीं कैंसिल आउट कर रहा हूँ, है ना, ये देखो पॉइंट हटाया मैंने, है ना, पॉइंट हटाया, नीचे कितना आ गया बोलो टेन, है ना, तो ये कितना हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, तो बोलो ये आठ हो गया, ठीक है, और ये ऊपर जाएगा तो बोलो टेन की पावर कितना हो जाएगा माइनस फिफ्टीन, टेन की पावर क्या हो जाएगा बोलो माइनस फिफ्टीन, है ना, ये ऊपर चला गया टेन की पावर माइनस फिफ्टीन, और बोलो ये बोलो कितना होगा, तीन चौक बारह, मतलब बोलो पावर में क्या आ जाएगा चार, ठीक है। फिर बोलो यहाँ बताओ, देखिए इसको भी कैंसिल आउट करो, नीचे कितना हो गया टेन ना, तो ये हो जाएगा टेन की पावर माइनस सिक्सटीन, टेन की पावर क्या हो जाएगा माइनस सिक्सटीन, ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी सेवन खत्म हो जाएगा। बोलो तो ये क्या हो गया, बोलो टेन की पावर बताओ, टेन की पावर बताओ तो कि कितना लिखा, टेन की पावर माइनस सिक्सटीन और पावर में बोलो कितना आ जाएगा वन बाई, है ना, तो ये चार तिया बारह मतलब पावर में कितना हो जाएगा बताओ तो क्या, पावर में कितना हो जाएगा, है ना, पावर में कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, ठीक। ये इस तरीके से अपन ने इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई सिंप्लीफाई कर लिया, ठीक है, थोड़ा सिंपल फॉर्म में अपन आ गए, ठीक। अब बताओ देखिए, अब इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, बोलो ये कितना हो जाएगा फोर की पावर में सिक्स इंटू बोलो ये कितना हो जाएगा टेन की पावर बोलो पाँच छह तीस, बोलो हिंदी वाले भी समझ पा रहे होंगे, देखो टेन की पावर माइनस थर्टी, ठीक है। फिर देखो आठ की घात कितना हो जाएगा चार, है ना, एट की पावर फोर, है ना, इंटू बोलो ये कितना हो जाएगा, बोलो टेन की पावर बोलो माइनस सिक्सटी, बोलो इसके बाद बोलो ये कितना हो जाएगा, बोलो है ना, ये कितना हो जाएगा बताओ देखें, ये कितना होने वाला है, टेन की पावर बोलो, टेन की पावर बोलो माइनस फोर्टी एट, ठीक है, बिल्कुल ऐसा होने वाला है, ठीक। अब इसमें इस पावर से ही अपन जो है छोटी वैल्यू बड़ी वैल्यू पहचान सकते हैं ना, इसका ज्यादा इसको अपन नेग्लेक्ट कर सकते हैं, इतना ज्यादा असर नहीं पड़ेगा इसका, ठीक है। तो बताओ सबसे ज्यादा बड़ी वैल्यू कौन सी होने वाली, नेगेटिव में वैल्यू छोटी है मतलब ये वैल्यू बड़ी हो जाएगी, मतलब ए एक्स ए एक्स सबसे ज्यादा सोल्यूबल होगा, सबसे बड़ी वैल्यू आई मतलब इसकी सोल्यूबिलिटी सबसे ज्यादा आई। उसके बाद देखो फोर्टी एट और सिक्सटी में बोलो ये होने वाला है, तो बोलो ए एक्स थ्री हो जाएगा और फिर बोलो ए एक्स टू हो जाएगा। बोलो आंसर क्या हो जाएगा, ए एक्स है ना, फिर बोलो ए एक्स थ्री और फिर बोलो ए एक्स टू हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। इस तरह थोड़ा सा गणित लगा के अपने को इसको चेक करना है, है ना, थोड़ा सा कैलकुलेशन बहुत ज्यादा टफ है थोड़ी सी इसमें, है ना, थोड़ा कॉमन सेंस लगा के अपन इसको सोल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, in qualitative analysis in group third, है ना, N H four C L is added, है ना। ध्यान से देखो, यदि मैं N H four O H लेता हूं, कॉमन आयन का क्वेश्चन है, टूटेगा तो बोलो एन एच फोर प्लस में और बोलो ओ एच माइनस में जाने वाला है। और जब इसमें कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट मिलाया जाता है, सॉल्ट स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है, बोलो जब इसको मिलाएंगे तो बोलो एन एच फोर प्लस तो बनेगा ही, लेकिन साथ में ओ एच, सॉरी साथ में क्या बनेगा बोलो, साथ में क्या बनेगा सी एल माइनस, साथ में क्या बनेगा सी एल माइनस, है ना। तो देखो जैसे मैं स्ट्रॉन्ग मिलाया तो अब रिएक्शन किधर जाएगी बोलो बैकवर्ड, है ना, रिएक्शन किधर जाएगी बैकवर्ड, इस कॉमन आयन के कारण जो है रिएक्शन किधर जाएगी बैकवर्ड, तो बोलो ओ एच माइनस का कंसंट्रेशन क्या होने वाला है, कम होने वाला है, ठीक है। तो देखो ध्यान से आंसर क्या हो जाएगा, before N H four O H to decrease the concentration of O H minus ions. Answer क्या होने वाला है, बी होने वाला है। आंसर क्या होने वाला है, बी होने वाला है, बी फोर, है ना, मतलब एन एच फोर ओ एच के पहले, है ना, decrease the concentration of O H minus ions हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन है ना, क्वालिटेटिव एनालिसिस का क्वेश्चन है, थोड़ा आउट ऑफ सिलेबस का क्वेश्चन पूछा गया था ये, है ना, कॉमन आयन का तो है लेकिन थोड़ा सा क्वेश्चन थोड़ा हटके है, है ना, ध्यान रखेंगे थोड़ा सा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
Which of the following is a famous inhibitor of urease enzyme, बिल्कुल याद करने वाला क्वेश्चन है। ये केमिकल जो है एन ब्यूटाइल थायोफॉस्फोराइल ट्राइएमाइड जो है ये यूरिएज एंजाइम के सिक्रेशन को क्या करता है, इनहिबिट करता है, रोकता है, इनहिबिटर का काम करता है, फेमस है ये, है ना, बिल्कुल याद करने वाला क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो, है ना, एन बाई टेन फिफ्टी दिया है एच सी एल, फिर N by three sixty M L H N O three दिया है, फिर H two S O four दिया है, सबके सब एसिड दिए है ना, और फिर मिक्स करने के बाद अपने को नॉर्मेलिटी पूछिए, तो बताओ फॉर्मूला क्या लगता है, तो हमको पता है N one V one, N two V two और बोलो N three V three, divide में बोलो टोटल वॉल्यूम। बताओ डिवाइड में क्या कर दिया, टोटल वॉल्यूम कर दिया। बताओ एन वन तो वन बाई टेन कर देता हूँ और बोलो साथ में फिफ्टी, एन टू बोलो वन बाई थ्री कर देता हूँ साथ में सिक्सटी, फिर बोलो वन बाई फाइव कर देता हूँ साथ में टेन कर देता हूँ, है ना, और बोलो डिवाइड में टू पॉइंट सेवन लीटर दिया है तो इसको एम एल में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ भी एम एल में रखा है, तो बोलो कन्वर्ट करेंगे तो ट्वेंटी सेवन जीरो जीरो हो जाएगा, है ना, हज़ार का मल्टीप्लाई करेंगे तो बिल्कुल ऐसे होने वाला है। चलो अब बताओ, देखिए कैलकुलेट करो, ये हो जाएगा जीरो जीरो खत्म, है ना, ये आएगा फाइव, ये बोलो ट्वेंटी हो जाएगा, बोलो ये हो गया ट्वेंटी, ये हो गया टू, है ना, ये बोलो टू और डिवाइड में बोलो two seven zero zero, two seven zero zero, ये बोलो कितना हो रहा है ट्वेंटी सेवन और ये बोलो टू सेवन जीरो जीरो, ये खत्म हो जाएगा, बोलो वन बाई हंड्रेड मतलब बोलो जीरो पॉइंट जीरो वन, है ना, बोलो कितना आएगा जीरो पॉइंट जीरो वन, आंसर क्या हो जाएगा बी। सिंपल टाइप का क्वेश्चन है, कई क्वेश्चन करे ऐसे और टेस्ट में भी कई बार अपन ने दिए थे, ठीक है, बहुत सिंपल टाइप के। चलिए फिर बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखो, देखिए calculate pOH value of a solution. बताओ हाइड्रोनियम आयन दिया है, हाइड्रोनियम आयन मतलब बोलो H plus ही है या एच थ्री ओ प्लस होता है, कितना दिया है बताओ, देखिए टेन की पावर माइनस इलेवन दिया है, तो हमको पता है कि यदि H plus दिया है तो पीएच कितना हो जाएगा, पीएच सीधा शॉर्टकट हम लोग को पता है इलेवन, तो पीओएच कितना हो जाएगा, पीओएच कितना हो जाएगा बोलो, ये कितना होने वाला है पीओएच, क्योंकि हमको पता है, एक बार फॉर्मूला लिख देता हूँ, चलो पीएच प्लस पीओएच, है ना, पीएच प्लस पीओएच बोलो कितना होता है फोर्टीन होता है, ठीक है, तो बोलो पीएच कितना आ गया इलेवन, तो ये बताओ देखिए फोर्टीन, ये तो फोर्टीन फिक्स है, तो बोलो कितना आने वाला है थ्री, है ना, कितना आने वाला है बोलो थ्री, तो आंसर क्या हो जाएगा थ्री, सीधा माइनस कर देंगे फोर्टीन में से इसको, ठीक है, तो बोलो आंसर क्या आ जाएगा थ्री, आंसर क्या हो गया थ्री, मतलब ए आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहुत सिंपल टाइप का क्वेश्चन है। फिर बात करो चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं चलो twenty gram of NaCl is dissolved in ten की power five gram of solution, the concentration of this solution in ppm unit will be, है ना। अच्छा पीपीएम में बताना चलो, तो पीपीएम का फॉर्मूला बताओ जरा, पीपीएम का फॉर्मूला बोलो, मास ऑफ सोल्यूट, तो मास ऑफ सोल्यूट कितना दिया है बीस ग्राम, है ना, मास ऑफ सोल्यूट मतलब क्या है, विलय का भार बीस ग्राम दिया है, और विलयन का, विलयन का भार कितना दिया है, विलयन का भार रखेंगे बोलो, है ना, सॉल्यूशन का मास बताओ टेन की पावर बोलो फाइव इंटू बोलो टेन की पावर सिक्स करते ही है, है ना, तो बोलो ये खत्म हो जाएगा, बताओ तो ये खत्म हो रहा है, बोलो कितना हो जाएगा, पीपीएम कितना आएगा, बोलो पीपीएम कितना आएगा, बीस तो ये एक जीरो ऊपर बचा है, दो सौ हो जाएगा, है ना, बोलो आंसर क्या हो गया बी, आंसर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन देखो, टू एम ऑफ फाइव लीटर दिया है, देखो है ना, क्वेश्चन में क्या बोला है, two M of five litre NaOH solution is with another one M, है ना, two point five litre NaOH solution, what will be the molarity, है ना, ऑफ द रिजल्टिंग सॉल्यूशन। दोनों को मिक्स किया है, मोलारिटी पूछा है, तो बोलो मिक्सिंग सॉल्यूशन के लिए मोलारिटी का फॉर्मूला एम आर रिजल्टेंट लिखा था, बोलो M one V one plus बोलो एम टू वी टू, है ना, और डिवाइड बोलो टोटल वॉल्यूम लिखा था, कुछ याद हो थोड़ा बहुत तो बोलो एम वन सेम सब्सटेंस है बोलो, है ना, सेम सब्सटेंस है, तो टू इंटू बोलो कितना हो जाएगा फाइव, है ना, फिर बोलो एम टू कितना है, बोलो वन इंटू बोलो टू पॉइंट फाइव, डिवाइड में बोलो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल वॉल्यूम बताओ देखिए, है ना, पाँच और है ना पाँच और बोलो टू पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा, सिक्स सेवन, सेवन पॉइंट बोलो क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, सेवन पॉइंट क्या हो जाएगा बोलो फाइव हो जाएगा। अब बताओ देखिए ये कितना हो गया टेन, है ना, और बोलो ये टू पॉइंट फाइव डिवाइड में बोलो सेवन पॉइंट क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, ये बोलो ट्वेल्व पॉइंट फाइव, है ना, और डिवाइड में बोलो सेवन पॉइंट फाइव, है ना। बोलो अब जब इसको सोल्व करेंगे तो आंसर कितना आने वाला है, देखो यहाँ से आंसर कितना आ जाएगा सी, है ना, जब डिवाइड करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा सी, वन पॉइंट सिक्स सेवन इसका आंसर आने वाला है। बहुत सिंपल टाइप का है ना, बहुत सिंपल टाइप का क्वेश्चन है। चलिए फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो which of the following is not a route for manufacturing NPK fertilizer. बिल्कुल ये फिजिकल ग्रेनुलेशन जो है इससे जो है बिल्कुल एनपीके फर्टिलाइजर का कोई रूट नहीं होते हैं, है ना, कोई भी रूट नहीं होता है मैन्युफैक्चरिंग का। बिल्कुल याद करने वाला क्वेश्चन है, है ना, बिल्कुल सिंपल टाइप का क्वेश्चन है ना, बिल्कुल सिंपल टाइप का क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट देखो है ना, the density of HCl solution is one point one eight. देखो है ना, डेंसिटी अपने को दी है, बताओ यार डेंसिटी कितनी दी, वन पॉइंट वन एट ग्राम पर सीसी दिया गया है, सीसी मतलब वही एमएल होता है, है ना। वो पूछा क्या है, मोलारिटी। मोलारिटी का फॉर्मूला क्या हमको बचपन से पता है, डब्ल्यू बी अपॉन में बोलो एम बी होता है, है ना। और फिर बोलो वॉल्यूम दिया है इन एमएल में दिया है तो ऊपर क्या लगा देंगे बोलो थाउजेंड लगा देंगे, है ना। बोलो ये डेंसिटी से ही सब कुछ आने वाला है। बोलो मोलारिटी है ना कितना है, मास कितना दिया one point one eight, one point one eight, हाँ एच सी एल का मॉलिक्यूलर मास बोलो, है ना, तो क्लोरीन होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, है ना, तो हाइड्रोजन के साथ में जोड़ देंगे थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो बोलो थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, है ना, वॉल्यूम पर सीसी मतलब पर एम एल, एक एम एल दिया है तो ऊपर क्या लगा देंगे बोलो थाउजेंड लगा देंगे, ऊपर क्या लगा देंगे थाउजेंड लगा देंगे। बस इसको सोल्व करना है, बिल्कुल वैल्यू अपन सही सही पुट करिए, है ना। जब इसको सोल्व किया जाएगा तो आंसर क्या आने वाला है बोलो डमरू, है ना, आंसर क्या हो जाएगा डमरू, मतलब बिल्कुल डी होने वाला है। आंसर क्या होने वाला है डी। देखो ऑप्शन कितने पास पास में दिए हैं, बिल्कुल एग्जैक्ट सही करके देना है ना, बिल्कुल एग्जैक्ट सही करके देना है ना, बिल्कुल कैलकुलेशन अपने को आनी चाहिए, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा थर्टी टू पॉइंट थ्री थ्री हो जाएगा बिल्कुल, है ना। चलिए फिर बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो देखिए, है ना, which of the following PKB value represent the strongest base. अच्छा हमको पता है कि बेसिक नेचर जो है, देखो बेसिक नेचर जो है या बेसिक स्ट्रेंथ जो है वो केबी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और पीकेबी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। जितना ज्यादा पीकेबी होगा बेसिक स्ट्रेंथ उतनी ही कम होगी। यदि बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा चाहिए, क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए है ना, तो मुझे यदि बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा चाहिए तो पीकेबी कैसे चाहिए कम, और सबसे कम पीकेबी बोलो किसमें आ रहा है डी में, सबसे कम पीकेबी किसमें आ रहा है डी में, है ना। तो बिल्कुल आंसर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, देखिए 5 gram of NaOH is dissolved in 200 ml solution, the normality of the solution. बताओ यार, नॉर्मेलिटी पूछी है तो बताओ नॉर्मेलिटी का फॉर्मूला WB कितना दिया है, 5 ग्राम, है ना। फिर बोलो, है ना, मोलिकुलर मास के इक्विवेलेंट मास, तो हम लिखेंगे इक्विवेलेंट मास। नॉर्मेलिटी में क्या लिखा जाता है, इक्विवेलेंट मास लिखा जाता है। और यहाँ NaOH का, NaOH का वैलेंसी फैक्टर कितना होता है, 1। तो हमको ये बात पता है कि मोलिकुलर मास और इक्विवेलेंट मास दोनों कैसे हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो बोलो ये बिल्कुल 40 होने वाला है। फिर बताओ, फिर बताओ देखिए यहाँ पे, फिर बताओ यहाँ पर, हाँ वॉल्यूम कितना दिया है, 200 ml, तो ऊपर क्या लगा देंगे बोलो, 1000 लगा देंगे। ऊपर क्या लगा देंगे बोलो, 1000 लगा देंगे। बिल्कुल सिंपल टाइप का क्वेश्चन है, बताओ, है ना। ये 0 से 0 खत्म, है ना, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो बोलो ये नॉर्मेलिटी इज इक्वल टू क्या आया, 5, और ये बोलो 8, है ना। जब इसको डिवाइड करेंगे तो बोलो आंसर कितना आने वाला है, आंसर कितना आने वाला है, बी, है ना, 0.625 आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल सा कैलकुलेशन है, फाइव बाई एट, है ना, फाइव बाई एट मतलब zero point six two five आ जाएगा, है ना। देखो अच्छा, वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस के क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे हैं ना। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में नॉर्मेलिटी, मोलरिटी ना, सॉल्यूशन को मिक्स किया है ना, तो क्या क्या रिजल्टिंग नॉर्मेलिटी आएगी, मोलरिटी आएगी, उस टाइप के क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं, ठीक है, इस पेपर के अंदर, है ना। देखो which of the following is an example of oxidation reaction in daily life, है ना। देखो कोरोजन के अंदर क्या होता है, बिल्कुल ऑक्सीडेशन होता है ना। कैसे कि जिससे लोहा होता है, है ना, लोहे के ऊपर जंग लगता है तो हमको पता है ऑक्सीजन जुड़ता है और क्या बनता है, F E two O three, है ना, F E two O three dot बोलो एक्स एच टू, और बिल्कुल यही क्या होता है, रस्ट है, जिसको जंग बोलते हैं, है ना। और बिल्कुल देखो इसमें ऑक्सीजन का एडिशन हुआ, मतलब क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, ठीक है, क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है। और फिर देखो रेंसिडिटी के अंदर भी क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है ना, बिल्कुल रेंसिडिटी के अंदर भी क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है ना, फर्मेंटेशन ऑक्सीडेशन होने वाला है, तो दोनों के अंदर क्या होता है, ऑक्सीडेशन, बोथ ए, ए एक है ना, वन और बोलो सेकंड है ना, दोनों आंसर आ जाएंगे, हाँ, एक और दो दोनों आ जाएंगे ना। बिल्कुल सिंपल टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है, बिल्कुल सिंपल टाइप का क्वेश्चन होने वाला है। चलिए फिर बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following method is highly used for the industrial production of ammonia, है ना। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ऑफ अमोनिया जो है वो बिल्कुल कौन सी प्रोसेस से बनाया जाता है, हेबर्स प्रोसेस, है ना। तो देखो हेबर्स प्रोसेस कहाँ दी है, हेबर्स बॉस प्रोसेस को बोलते हैं। आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। बिल्कुल ये रिएक्शन देखी होगी कभी, है ना, N two plus three H two, है ना, बोलो, और क्या बनता है, टू एन एच थ्री बनता है, है ना, बिल्कुल टू एच थ्री बनता है, और आयरन यहाँ पे कैटालिस्ट होता है और एमओ जो है यहाँ पर प्रोमोटर होता है। बिल्कुल यही रिएक्शन हेबर्स प्रोसेस कहलाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं ना। अगला जो क्वेश्चन है देखो, an aqueous solution of ferric chloride, है ना। देखो फेरिक क्लोराइड मतलब बोलो APCl3 होने वाला है, है ना, APCl3 होने वाला है, इज एसिडिक ड्यू टू, अच्छा हाइड्रोलाइसिस होता है इसका, जब हाइड्रोलाइसिस होता है तो Fe ना OH होल थ्राइस बनता है वाटर में जब मिलाएंगे, और साथ में क्या बनता है HCl, है ना। तो HCl क्या है बोलो, स्ट्रॉन्ग एसिड है, और ये कैसा है बोलो, वीक बेस है ना, ये कैसा है, वीक बेस, जो स्ट्रॉन्ग होता है उसी का असर दिखता है, वही ज्यादा एसिडिक होगा, बोलो हाइड्रोलाइसिस का आंसर आने वाला है, ठीक है। आंसर क्या आएगा, हाइड्रोलाइसिस, ठीक है। चलिए तो ये हम लोगों ने पूरे PAT PYQ के जो है पूरे 25 क्वेश्चन हम लोगों ने सोल्व करे हैं, ठीक है। फिर भी यदि इन क्वेश्चन में कोई डाउट आता है तो एक बार जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं। धन्यवाद सभी को।